हेलो एवरीवन। सो आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे मॉड्यूलस इंस्ट्रक्शन के बारे में, है ना। मॉड्यूलस, एब्सोल्यूट और negate इंस्ट्रक्शंस के बारे में अपन बात करेंगे। तो आज हम देखेंगे मॉड्यूलस इंस्ट्रक्शन कैसे काम करता है, negate इंस्ट्रक्शन और ABSOLUTE इंस्ट्रक्शन कैसे काम करता है, है ना। सो बेसिकली प्रीवियस लेक्चर में अपन ने देखा था ऐड इंस्ट्रक्शन, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, है ना। सो इस सेशन में अपन देखते हैं किस तरीके से MOD इंस्ट्रक्शन का यूज़ करता हूँ मैं। सो बेसिकली MOD इंस्ट्रक्शन करता क्या है कि जो भी वैल्यूज़ होती है, मैं यहाँ पे MOD इंस्ट्रक्शन ले लेता हूँ, है ना। जो अब जो भी इसमें दो इनपुट्स देने होते हैं अपने को, तो जो भी वैल्यू मैं यहाँ पे दूंगा वो इससे डिवाइड होगी इनपुट नंबर टू से, और जो भी रिमाइंडर मेरे पास बचेगा वो इसमें स्टोर हो जाएगा। तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं, एक और एक बार फिर से वही चीज़ अपनाते हैं। काउंटर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, है ना। ये मैंने काउंटर ले लिया और इस काउंटर को पल्स देने के लिए मैं एक एनओ ले लेता हूँ यहाँ पे, है ना। सो बेसिकली होगा क्या कि ये जो करंट वैल्यू यहाँ से जो आ रही है वो इसको डिवाइड करेगी इनपुट नंबर वन को, तो मैं यही वैल्यू यहाँ पे दे दूँगा, है ना। तो यहाँ पे एक काम करते हैं अपन, सबसे पहले मैं कुछ टैग्स बना लेता हूँ। सो मेरे को कौन कौन से टैग्स चाहिए होंगे, एक तो इनपुट पल्स के लिए टैग चाहिए रहेगा, एक रीसेट के लिए चेक टैग चाहिए रहेगा। प्रीसेट वैल्यू मैं ज़ीरो रख दूंगा, करंट वैल्यू मेरी जो रहेगी एक मेमोरी डबल वर्ड में मैं स्टोर करा लूँगा, और यही मेमोरी डबल वर्ड की वैल्यू मैं यहाँ पे दे दूंगा इनपुट नंबर टू में। यहाँ पे अपन एक इनपुट वैल्यू दे देंगे, फॉर एग्जांपल ट्वेंटी या थर्टी जो भी देना, और यहाँ पे मुझे रिमाइंडर मिलेगा। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे कुछ टैग्स बना लेते हैं। तो एक मुझे चाहिए रहेगा इनपुट पल्स के लिए, तो यहाँ पे मैं एक इनपुट पल्स ले लेता हूँ, है ना। इनपुट पल्स का टैग ले लिया और उसके बाद मैंने रीसेट ले लिया, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मुझे चाहिए रहेगा M D zero. So basically यहाँ पे मैं एक वर्ड ले लेता हूँ, है ना। मुझे करंट वैल्यू चाहिए काउंटर की, तो डबल वर्ड ले लेते हैं अपन, करंट वैल्यू, है ना। सो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसका डेटा टाइप जो है डबल वर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसका यहाँ पे जो है एम डी ज़ीरो कर देता हूँ, है ना। इसी तरीके से मैं यहाँ पे एक इनपुट के लिए लगा लेता हूँ, इनपुट अंडर स्कोर या वन दे दो, है ना, इनपुट वन या इंटीजर वन कर देते हैं इसको अपन, है ना। और यहाँ पे मुझे रिजल्ट मिलने वाला है, ठीक है। इस तरीके से मैंने ले लिया। अब इन्हीं का यूज़ करके अपन क्या करने वाले हैं, यहाँ पे मैं आ, मेरा इनपुट पल्स ले लूँगा, इनपुट पल्स यहाँ पे रीसेट चल जाएगा मेरा, ठीक है। यहाँ पे current value of the counter मैं ज़ीरो सेट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जो करंट सॉरी प्रीसेट वैल्यू मैंने ज़ीरो कर दी, current value of the counter यहाँ पे आ जाएगी, यही करंट वैल्यू मैं यहाँ पे दे दूँगा, है ना। तो बेसिकली आप इसका डेटा टाइप सेलेक्ट कर लेते हैं, डबल इंटीजर कर देते हैं इसको, तो ये current value of the counter बन जाएगा मेरा, current value of the counter आ जाएगी। और यहाँ पे इंटीजर वैल्यू चाहिए मुझे आई एन टी, है ना, इस तरीके से, और ये मेरा आउटपुट हो जाएगा। तो आउटपुट मेरा क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा, है ना, इस तरीके से, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, इसको मैं डाउनलोड कर देता हूँ और ऑब्जर्व करेंगे कि होता क्या है इस लॉजिक के अंदर। तो यहाँ पे होगा क्या, जब भी मैं इस जो भी वैल्यू अपन यहाँ पे दे रहे हैं, तो फॉर एग्जांपल जो भी वैल्यू रहेगी वो डिवाइड होगी इस करंट वैल्यू से और मेरा रिजल्ट यहाँ पे आएगा। तो एक काम करते हैं, इसको मैं ऑनलाइन मोड में लेके चला जाता हूँ और मॉनिटर करते हैं। अगर आप देखोगे यहाँ पे ट्वेंटी दे रखा है, है ना, ट्वेंटी मैंने दे रखा है, कुछ भी वैल्यू आप दे सकते हो। और अभी इसको ऑब्जर्व करते हैं अपन क्या होने वाला है। मैं इसको एक बार रीसेट कर लेता हूँ, ठीक है, और मैं फर्स्ट पल्स देता हूँ। तो जैसे ही मैंने फर्स्ट पल्स दी है तो twenty divided by one is twenty and the result will be zero because remainder zero आएगा। अब मैं इसको टू देता हूँ, जैसे ही मैंने टू दिया तो again twenty divided by two is ten and the result will be zero because remainder will be zero. Now the third pulse will be given, twenty divided by three is equal to six point something something. So basically here will be having a remainder of two, है ना, टू अपने पास रिमाइंडर आएगा। अब रिमाइंडर यहाँ पे टू आ रहा है। इस तरीके से क्या होता क्या है कि जब भी मेरा रिमाइंडर जो भी बचेगा वो मुझे मॉड्यूलस फंक्शन रिजल्ट में दे देगा, है ना। अब जैसे ही मैं यहाँ पे देखो सिक्स दे रहा हूँ तो सिक्स देने से क्या हो रहा है, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई सिक्स कर रहे हैं तो अगेन टू आ रहा है। सेवन देंगे तो सिक्स रिजल्ट आएगा, क्योंकि ट्वेंटी डिवाइडेड बाई सेवन करते हैं तो फोर्टीन पॉइंट समथिंग समथिंग आने वाला होता है, तो रिमाइंडर जो भी बचेगा वो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरीके से मैं इस MOD इंस्ट्रक्शन का यूज़ करता हूँ। अब मैं इसी के अंदर क्या करने वाला हूँ, negate इंस्ट्रक्शन लगा के देखते हैं अपन। मैं क्या करूँगा, यहाँ से negate इंस्ट्रक्शन ले लेता हूँ। अगर आप देखो तो यहाँ पे मेरे पास negate इंस्ट्रक्शन है।
negate instruction ये रहा, है ना। negate इंस्ट्रक्शन के इनपुट पे मैं दूंगा रिज़ल्ट, है ना, जो भी रिज़ल्ट इस MOD इंस्ट्रक्शन का आ रहा है वो मैं यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। ये रिज़ल्ट मैंने दे दिया और यहाँ पे अपन negate इंस्ट्रक्शन का रिज़ल्ट के लिए एक टैग बना लेते हैं, negate रिज़ल्ट, है ना। और इसी टैग का यूज़ करके मैं क्या करूँगा, यहाँ पे दे देते हैं अपन इसको, है ना, negate. सो बेसिकली यहाँ पे आप डेटा टाइप सिलेक्ट कर लो पहले, है ना। डेटा टाइप सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप ले सकते हो negate रिजल्ट, ठीक है। अब इतना करने के बाद अगेन मैं इसको डाउनलोड कर देता हूँ। डाउनलोड करके आप इसको फिर से मॉनिटर करेंगे तो यहाँ पे होने क्या वाला है, ये जो negate फंक्शन होता है वो जो भी इनपुट लेता है उसका नेगेटिव प्रोड्यूस करता है। अगर वो पॉजिटिव वैल्यू ले रहा है तो नेगेटिव प्रोड्यूस कर देगा उसका, जो क्योंकि यहाँ पे अभी टू आएगी वैल्यू, टू से टू अगर मैं देता हूँ यहाँ पे इनपुट में तो आउटपुट में मुझे इसका नेगेटिव मिलने वाला है, है ना। तो एक काम करते हैं अपन इसको मॉनिटर करते हैं, है ना, इसको ऑनलाइन मोड में ले जाके मॉनिटर करते हैं। इसको मॉनिटर करोगे तो अभी क्या हो रहा है, रिज़ल्ट मेरा सिक्स है, यहाँ पे ये रिज़ल्ट जो आ रहा है सिक्स है। अब सिक्स नेगेटिव होके माइनस सिक्स हो जा रहा है, है ना। अभी क्या करेंगे अपन, मैं इसको एक बार रीसेट कर देता हूँ, ठीक है। रीसेट करके फिर से ऑब्जर्व करते हैं होता क्या है। तो जो फर्स्ट पल्स देता हूँ तो वन होता है, तो वो ट्वेंटी डिवाइड बाय वन तो कुछ भी नहीं आएगा, सेकंड में भी कुछ नहीं आएगा, थर्ड में मेरे पास माइनस टू आएगा रिजल्ट में। देखो यहाँ पे माइनस टू आ रहा है क्योंकि मैंने इसको जो इनपुट दिया है वो ये वाला दिया है मॉडुलस, है ना, और यही मॉडुलस यहाँ पे आया है और यही negate हो रहा है, है ना। इसी तरीके से अपन इस negate फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो कभी भी मुझे अगर किसी भी वैल्यू की साइन चेंज करनी हो तो मैं इस negate फंक्शन का यूज़ कर सकता हूँ। अब मुझे नेक्स्ट मेरे पास क्या है, मेरे पास ABSOLUTE इंस्ट्रक्शन है। इस ABSOLUTE इंस्ट्रक्शन को अपन किस तरीके से यूज़ करेंगे वो देखते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ABSOLUTE इंस्ट्रक्शन ले लेता हूँ, है ना। ABSOLUTE इंस्ट्रक्शन भी अपन यहीं ले लेते हैं। तो इस ABSOLUTE इंस्ट्रक्शन में होता क्या है कि चाहे आप इसको नेगेटिव वैल्यू दो या चाहे इसको पॉजिटिव वैल्यू दो, ये आउटपुट हमेशा पॉजिटिव ही प्रोड्यूस करता है। तो अभी अपन इसको नेगेटिव वैल्यू दे के देते हैं, दे के देखते हैं। तो यहाँ पे अगेन आप इसको क्या कर दोगे, डबल इंटीजर कर दो और यहाँ पे आप negate रिजल्ट ले लो।
है ना। negate रिजल्ट को, negate रिजल्ट की वैल्यू तो नेगेटिव में रहेगी, अब ये इसको पॉजिटिव कर देगा क्योंकि एब्सोल्यूट इंस्ट्रक्शन हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट प्रोड्यूस करता है, है ना। अब यहाँ पे आप क्या करो, एक और बना लेते हैं अपन टैग जो कि एब्सोल्यूट रिजल्ट को शो करेगा। तो यहाँ पे मैं एक और A B S absolute result tag बना देता हूँ, है ना, और यही वैल्यू अपन यहाँ पे ले लेते हैं एब्सोल्यूट रिजल्ट। अब इसको मैं डाउनलोड कर देता हूँ और ऑब्जर्व करते हैं अपन होता क्या है। तो इसमें होने क्या वाला है, अब इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पे होने क्या वाला है वो देखते हैं। अगर आप इसकी वैल्यू को यहाँ से पल्सेस देते जाते हैं अपन, है ना, तो एक बार मैं इसको मॉनिटर मोड में ले आता हूँ। इसको मैं फिर से नॉर्मल कंडीशन में लेके आ गया हूँ। एक बार इसको ऑनलाइन मोड में लेके चले जाते हैं और इसका जो टाइप है इसको अपन डेसिमल कर देते हैं, है ना। तो यहाँ पे अब मैं जैसे जैसे पल्सेस देते जाऊँगा, है ना, पल्सेस जैसे ही मैं देते जा रहा हूँ तो यहाँ पे देखो रिमाइंडर में टू आ गया। अब ये टू जो वैल्यू है यही वैल्यू मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, है ना। तो ये negate इंस्ट्रक्शन को मैंने टू वैल्यू दी है। अब ये टू वैल्यू दी है तो ये टू वैल्यू यहाँ पे चली जाएगी, है ना, नेगेटिव में चली जाएगी। अब नेगेटिव के पास जाने के बाद क्या हो गया, ये नेगेटिव में आ गई। अब negate के पास जाने के बाद ये नेगेटिव में आ गई है। अब ये नेगेटिव वैल्यू मैं एब्सोल्यूट इंस्ट्रक्शन को दे रहा हूँ और एब्सोल्यूट इंस्ट्रक्शन अगेन इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करके देता है, क्योंकि मेरा जो एब्सोल्यूट इंस्ट्रक्शन है ये हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव वैल्यू ही प्रोड्यूस करता है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे आ, मैंने सारे फंक्शंस को यूज़ करके देख लिया, जैसे कि MOD हो गया, negate और एब्सोल्यूट इंस्ट्रक्शन को यूज़ करके मैंने देख लिया, है ना। सो, बाकी सारी चीज़ें अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। So thank you.